क्या हाल है भाई सब लोगों के? तो स्वागत है आपका teachers adda 247 के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम सनी श्रीवास्तव। देखिए, CTET august 2023 का अभी जो पेपर हुआ था 20 अगस्त को, उसकी आंसर की आ गई है, ठीक है। और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने आंसर की मिला भी ली होगी। आपके मैसेजेस ये बता रहे हैं कि आपका पेपर अच्छा हुआ है, क्योंकि लगभग जब से आंसर की आई है 100 से ज़्यादा मैसेज तो मेरे पास ही आ चुके हैं कि सर मेरा क्वालिफाई हो गया या मेरे इतने मार्क्स बन रहे हैं या क्वालिफाई हो जाएगा, मेरे इतने मार्क्स बन रहे हैं। तो मुद्दा यह है कि आंसर की आ गई है तो आप मान के चलो कि आपका जो रिजल्ट है वो सेवन टू टेन डेज में, सेवन टू टेन डेज में आपका रिजल्ट आ जाएगा। हो सकता है आपको इसके पहले ही रिजल्ट देखने को मिल जाए, लेकिन आप मान के चलिए कि एक हफ्ते से दस दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और उससे भी ज़्यादा बड़ी बात यह है कि जिनका भी CTET का भी रिजल्ट आएगा उनके लिए बिहार शिक्षक भर्ती में फॉर्म भरने का एक बेहतरीन मौका उनके हाथ में मिल जाएगा, ठीक है। और आने वाली वैकेंसीज में भी उनको एक अच्छा मौका मिल जाएगा। दूसरा सवाल यह है कि नेक्स्ट CTET कब तक होगा, ठीक। देखो, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सारे लोग ये कह रहे हैं कि नेक्स्ट CTET जो है वो दिसंबर में होगा और 90% संभावना यही है कि दिसंबर में ही होगा, क्योंकि CTET कंटिन्यूअसली दिसंबर वाले CTET का ऑर्गेनाइजेशन, CTET को ऑर्गेनाइज करने में कोई दिक्कत नहीं आई है, तो दिसंबर का CTET तो हो ही रहा है। बहुत अगर कुछ परिवर्तन आएगा तो हो सकता है कि ये जनवरी में चला जाए, पर आपको इससे ज़्यादा देर देखने को मिलेगी नहीं। तो दिसंबर में अगर ये CTET होगा, दिसंबर लास्ट तक आप मान के चलो, दिसंबर के लास्ट वीक तक आपको ये CTET देखने को मिल सकता है। तो इसका मतलब ये है कि सितंबर ऑलमोस्ट अपने एंड पे है, तो आपके सामने अक्टूबर नवंबर दो महीने बचे हैं तैयारी के लिए, और सितंबर के लगभग जो है वो आपके सामने दस दिन बच जाएंगे या पंद्रह दिन के करीब बच जाएंगे आपके पास। दस ही मान के चलिए, बीच के चार पाँच दिन तो आप अभी दुर्गा पूजा और इसमें उसमें बिता देंगे, <clears throat> ठीक है। तो लगभग आपके पास सिक्सटी डेज का टाइम है, और सिक्सटी डेज में आप किस तरह से प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है। देखिए, मैथ्स ईवीएस वाले तो उनका सिलेबस कम होता है तो बहुत दिक्कत नहीं होती है। मैं अपने सब्जेक्ट की बात करूंगा। सिक्सटी डेज में आपके सामने एक बड़ा चैलेंज ये है कि आपको सोशल साइंस की, और मैं पिछले बार भी आपको यही समझा रहा था कि आपको किताब पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी, इसलिए नहीं कि आपको इससे जो है वो CTET हो जाएगा आपका क्लियर।
आप किताब पढ़ने की आदत इसलिए डालिए क्योंकि लगातार मैंने आपको बोला था कि एग्जाम का नेचर बदल रहा है और आपको एग्जाम को बीट करने के लिए एनसीईआरटी की किताबों को पढ़ना पड़ेगा, या स्टेट में जब आप एग्जाम देते हैं तो एससीईआरटी की किताबों को पढ़ना पड़ेगा। ठीक, तो सिक्स टू एट्थ की आप अच्छे से बुक पढ़िए और इसके अलावा कुछ मत करिएगा। प्रीवियस ईयर ईयर जब हम लोग शुरू करेंगे प्रैक्टिस, जब हम लोग बात करना शुरू करेंगे तो हम सारी चीजें कवर करेंगे जैसे मैंने पिछली बार करा रखा था। ठीक है, हाँ, एक काम आप जरूर कर सकते हैं, वाईटी पर प्लेलिस्ट में, वाईटी पर प्लेलिस्ट में आपको एनसीईआरटी फिल्टर सीरीज मिल जाएगी। अगर आप वाईटी पे जाएंगे, यूट्यूब पे teachers adda खोलेंगे तो teachers adda पे जाके आप प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में अगर आप जाते हैं तो जैसे ये E M R S D triple S B के लिए CTET HTET की क्लासेज है, तो इसी तरह से आपको प्लेलिस्ट में मेरी CTET की क्लासेस दिख जाएंगी, उसको ढूंढ लीजिएगा या आप सीधे सर्च कर लीजिएगा NCERT filter series by Sunny sir. ठीक, NCERT filter series by Sunny sir. और यकीन मानिए अगर आपने ये फिल्टर सीरीज प्रॉपर नंबरिंग के साथ है, साठ दिन है आपके पास और मेरी ये फॉर्चुनेटली क्लासेस भी सिक्सटी हैं। इस सिक्सटी क्लासेस के अंदर आपको हिस्ट्री भी मिल जाएगी, पॉलिटी भी मिल जाएगी, ज्योग्राफी भी मिल जाएगी और बहुत बढ़िया आपकी प्रिपरेशन हो सकती है। जो लोग बैचेस में जुड़ना चाहते हैं कि सर हमें बैच पढ़ना है, हमको बैच चाहिए, तो बैच में आपको पता है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के इस वेबसाइट पर आप आइए, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहां से भी आप ले सकते हैं। तो आप CTET में जाकर आप बैच में इनरोल कर सकते हैं। ये विजय बैच है हमारा और ये सोशल साइंस का बैच है। मेरा अलग से बैच भी आएगा ओनली सोशल साइंस का। आपको अगर केवल सोशल साइंस पढ़ना है तो आप उसके लिए भी अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। पुराना बैच आप तब तक देख लीजिए, देखते रहिए, ले लीजिए उसको, उसमें जब लाइव शुरू होगा तो उसमें आप जुड़ जाइएगा। अधिकार थ्री पॉइंट ओ नाम रखा जाएगा उसका, उसके अंदर आपको वो मिल जाएगा बैच। ठीक है, तो और जो भी आप कोर्स वोर्स लेना चाहते हैं, कोड आपको पता है क्या यूज़ करना है, कोड आपको यूज़ करना है वाई सेवन नाइन थ्री, इससे आपको थोड़ा डिस्काउंट और मिल जाएगा। ठीक, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं आप इसको ढंग से पढ़िए, आपकी बहुत बढ़िया तैयारी हो जाएगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा अपना, मिलेंगे जल्दी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।